सो वेलकम बैक तूट चानल गाइस जैजे भोले जैश्विशंकर और जैसे कि आपको पता होगा कि हम ये थ्री डेस की जर्नी में आये उज्जेन में और आपको कल के दिन हमने उंकारेश्वर मंदिर के दर्शन कराए तो जिन लोगों ने अभी तक वीडियो नहीं देखे और जैसी कि ये गाना है जैसा डम्रू बजाया मूले नाजने सारा कैलाष पर्वतमगन हो गया पर कैलाश मगन नहीं हुआ है, पूरा उज्जन मगन हो गया, मंत्रा मुक्त हो गया है सुबह रात से ही हम सुन रहे हैं कि पब्लिक का आना चालो गया और आज कावड यात्रा भी आने वाले, तो हम बहुत लखी कि हम इस दिन पर आए और आप उससे जादा लखी हो कि आप घर बेटे, यह सब जिसका आनन्द ले सकते हो तो इसी बात पर हमारे चानल को सब्स्राइब कीजिएगा तो आज हम आपको कावड यात्रा दिखाएगे, माहकाल के दर्शन कराएगे, काल बहरभ के दर्शन कराएगे और मंगल करके एक बंदीर है, उसके भी दर्शन कराएगे, रामघाट के दर्शन कराएगे तो हमारे वीडियो पर बने रही है, क्योंकि हम maximum ट्राइक कर रहे हैं कि आपको घर बेटे सारे दर्शन कराएगे तो यह हमारा डे थ्री है उज्जन में और यह लास्ट जे, फिर हमें यहां से जाना पड़ेगा, मन तो नहीं कर रहा क्योंकि यहां का परिसर इतना पावरफुल है, मतलब आपको बोले नाथ की पुकर हर एक सेकंड किसी ना किसी की मूह से सुंदी मिलीगी तो यह होता है पावर जै भोले जै शूशंग मेरे प्यारे दोस्तों आपको हम बेटर व्यू देने के लिए हमारे होटल के टैरेस पर आये कि यहां से लगबक सब कुछ दिखरा में मंदिर यह साइड है और एंटरंस यह साइड है तो वो व्यू देने के लिए हम यहां पर आए तागे आपको भी देख सके कि कितनी ज्यादा भीड़े हजारों की तगात में लोग आए और अभी तो बस शुरुआ आते है अब जब वो कायर यात्रा आएगी तब तो कुछ अलगे वाइप सोगी कुछ अलगे फिलिंग होगी हम बहुत इंकजार करें कि यह हमारा लाइफ में फर्स्टाइम में उज्जन आना और यह कावड यात्रा के बारे में भी सुनना तो वी आर सो मच एक्साइट तो इसी एक्साइट के साथ वीडियो पर बने रहे है तो ले जानते है वो राज क्या था पस है ने पाठोले टेंशन यह नो को मड़न को काड़ी आई नहीं तो ब्रोइन दिस्ताय में आप लिया कुए विश्वस्टाइब की नहीं आपन धिवास अलमतला तो बस मड़ना गाड़ी अडिस किलोमेटर तैने जो हंटेड एरिया होता थे देडिस कल्षाः कि अधिları काड़ी में आपर दिल दिल्हाई ठाकशिल कानुमेटर तैने यह अला पाश के लेला टेर अच्छारण के लाज कर दिलह का लाइक नो है harder revolution वे पहत हो तकाया फुड़ सूमर के लानी, दाडी नोजी वोलीस फॉलीस नोगा है तो अनि ते लोकर थे लोकर थे लोकर थे मुपोर्ट अशा पंदशी मेध दर्शन घंग साथ पंदधियं कहा लोग लागर नीए तो अमी आतमा देपलो अमे आतमा देपलो साड़ेतीनला किती बोगम बाल यहा आखक में दो सेम देख वीटामासिंसे हटेलास घंग नहीं ते आमी वीत त वाल्बादी कि एको भागा माते हैं संबर किने राइन लिन लिए नहीं है दो पर दो पकड्ला इलाय पकड्ला पाओ नहीं कर खाले नहीं अब्हाद। यह जिए नागद रहना थो आप पुछ गड़ो ज हाना पादाह तक बादुट रहलो को आम चा मठीग बादुला जोब लोग जोब ले माज़ हलो सब्सक्राइब है वहलो। अबसद नावातिया रखेने, अबसद रेका ने डेप्र आपने अपने हशया। अबस...? में आता हे खाशे लोगो जोपन अफ्ति लेजा। ते अट पूबले बेंदिला हादलों फोगले। कंप्लिट। मश्में चाला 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 का शबति लोगठी वह भोणि उठाल काया ले। उन्हे लोगो जोपने के मुझने के जोपने के लिचिता के संबरले। जोपले को पुड़ भूपले खली थे कैंटिंग वाले लावाद देला भाईया कोई है कि अधार में पूली सुछान चानता था जोटे नहीं प्रशना तो जहने मराठी नहीं समझाई मैं उनके लिए बतारी हूं तो यह जब अपने केदार नाद यात्रा पर गए थे अपनी वाइट के साथ तो यह एक ऐसे हॉंटेड प्लेस से गुजर रहे थे हॉंटेड इंदल सेंस कि जब फ्लड आया था तो उस प्लेस पर बहुत सारे लोग खतम हो गए थे तो बहुत लेट नाइट हो चुका था तो अचानक से इनको एक कार मिली जिसने लिफ्ट दिया इनको बेटा करके इनको बुलाया और ये भी उस कार में बैठ गए और इनको धाई किलमेटर तक ड्राइफ करके एक सेफ प्लेस पर पहुचा दिया और जैसी है हस्बेंड वाइफ उस कार से उतरते और पीछे घुमते तो देखते ना वहां कारे ना कुछ और और बाद में इनको पता चलता है वहां के गाड और वहां के लोगों से कि यह रास्ता तो इतना पतल है कि यहां पर कार बाइसिकल कुछ ड्राइवी नहीं हो सकती तो फिर वो कौन थे जिन्होंने इंका साहरा बना तो वो साक्षात महादेव थे कर दो सकती का सिर्ड़ा है माहा कालते तर्शिंपा लाइन में हम लो गड़े गए और भी लाइन को रोक के रखा गए बहुत जादा अमार्ट में पपलेग आई हुए है तो पिछे आप देख सकते हो आई आई कि पाक पाक कि आभाग। कarily तरिजरता घुल वखल आरियम्स पुछान उन भानना शांकामा मिदोगारी मर अन्लग हुसर क्वार्दा गुछा थरल भाका। करता करे न कर सके शीव करे सू हुए तीन लोग नौ खंड में महाकाल से बड़ा ना कोई के वाद महाकाल के दर्शन हो गए बड़े देविया और अच्छे दर्शन हो जिर्फ यह की शरावण महने के वज़े से आप नजिक तो निगा सकते हो बहुत जादा दुपर और बहुत ज़्यादा घर जीधी वीडियो में आपको दिखाए होगा पर दर्शन मिलना ही है जो प्रदेश नाम ताब अवन्तिका इसके लिए इसे बोला जाता है और जो महाकाल देवदा है यहाँ पर साक्षत विराज मानने मतलब जो इनकी पावर है वो साक्षत यहाँ पर है और महाकाल यह पहला ऐसा 12 जोतिरलिंग में जो दक्षिन की ओर है और 12 जोतिरलिंग दक्षिन की ओर नहीं है क्योंकि यहां पर आपको पता होगा भस मारते सिधा शम्षान से लाया जाता है तो यह मुर्त्यों के दिवतार मतलब उनके आगे हमारे महाकाल बाबा के आगे को यह न्या है और जो हमने ओकता अरिशवर मंदिर के दर्शन के थे वह पाच मुखी उनका जो शिवलिंग था, तो पाच मुखी था तो यह दक्षिन्मुखी महाकाल मंदिर है और इसके पीछे एक कता है कि अवंतिका प्रदेश में प्रिशी मुनी मतलब जो दिनचारिय था वो बहुत अच्छे कर गुजर रहा था परन्तु एक दिन एक दुशन नामता इक राक्षास था जिसने यहां पर आकरमन कर दिया और यहां के लोगों को बहुत परिशानी और तकलिफ पहुचाने लगा तो सारे इशिम उन्हें ने तबस्या करके महादेव को पुकारा हूं और महादेव साक्षा यहां पर प्रकट हुए और जब प्रकट हुए तो उनके भूंकार से ही दुशन राक्षास का विनाश हो गया तब से महादाल का वास यहां पर है घंगुर अंदेरा ओड कर मैं जन जीवन से दूर हूँ शम्शान में मैं हूँ नास्ता मैं ही मृत्यू का गुरूर हूँ आप दूर्ट है तो आपको बुकत करना है तो आपको नना बुकिंग यह होता है अगर आप एक दिन पहले आ रहे हो तो आपका प्रीमे हो जाएगा और अगर आप एक दिन पहले आते हो फुर कि रुपिस्टेक कूपर में मलता है तो उससे भी भस्मा आर्थी अटेंड कर सकते हो और भस्मा आर्थी चार बजे होती है चार बजे से शुरुआत होती है जो पहला भस्मा महादेब को लगता है और यहां की मान्यता है कि भस्मा आर्थी अगर मत लोगी देखे तो ही बहतर कि अपसेटी?